दोस्तों mutual funds plan के अंदर पिछले 10 साल के अंदर अगर हम return की बात करें तो यहाँ पर यह कमाल का return रहा है बहुत सारे mutual funds के ऐसे plan हैं जिन्होंने जबरदस्त return दिया है और यहाँ पर कम से कम टाइम में नहीं 12-13 साल के अंदर पिछले लोगों ने जिन्होंने निवेश किया उन्हें करोड़ पती भी बनाया है तब भी पिछले 10 साल में mutual fund ने कमाल का return दे कर बहुत सारे लोगों को कम पैसे से करोड़ पती बनाया है पिछले 10 साल में mutual funds के अंदर जो return है वो compound बहुत सारे fund ने 35 से लेकर 30% तक भी दिया है यानि कि mutual funds में अगर आप आज भी निवेश से स्टार्ट करते हैं और आपका target है कम पैसे निवेश करके एक बड़े fund बनाने का तो आप कम से कम टाइम में एक बड़ा fund आसने के साथ बना सकते हैं क्योंकि दोस्तो अगर हम आज के date की बात करते हैं तो लोग सबसे ज़ादा ऐसी जगा पैसा निवेश करना पसंद करते हैं जहाँ पर उनके पैसे पर रिस्क भले ही थोड़ा बहुत हो लेकिन उन्हें profit काफी अच्छा में जाए बैंक FD या फिर LIC की बात की जाए तो यहाँ पर सुरक्षित निवेश के लिहाँ से निवेश option यह अच्छा तो है लेकिन अगर आप कम पैसे से एक बड़े fund बनाने के बारे में सोचेंगे तो आप यह नहीं कर पाएंगे साड़े साथ परसेंट सिम्वाड इंटरसेट के साफ से आप अपने पैसे को बढ़ा नहीं पाएंगे लेकिन mutual funds में आपके पैसे पर रिटन compound मिलता है जिससे आप कम पैसे निवेश करके भी बड़े टार्गेट को आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं दोस्तों जिन लोगोंने बारे साल पहले small cap fund के अंदर सिर्फ 7000 रोपे महिना निवेश किया तो यहाँ पर कम से कम 15 fund ऐसे हैं mutual funds में जिन्होंने बारे साल के अंदर करूल पती बनाया है आप सोच सकते हैं यहाँ पर जो compound है वो कितना अच्छा मिला है जिससे लोगोंने कम पैसे निवेश करके भी एक बड़ा fund बनाया है पिछले 5 साल की अगर हम mutual funds growth की बात करें तो 150% से जाधा की growth है और अगर हम mutual funds में कुल AUM की बात करें तो वो 50 लाग करोड़ पे पार कर चुका है यानि यहाँ पर लोग जम कर पैसा निवेश कर रहे हैं और उसकी सबसे है कि अगर आप direct stock के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो सबसे पहले आपको daily basis पर stock market को tag करना होगा सही stock पिक करना होगा और stock की सारी analyst आपको खुछ चेक करने होगी कि company के fundamental कैसे है company की sale growth कैसी है company के उपर dead कितना है या फिर daily basis पर जो company से related news है वो भी आपको cover करनी होगी हर quarter में company के result पी डीट करने होगे और बहुत सारे चीज होती है जो एक stock अगर आप portfolio में शामिल करते हैं तो उसे आपको daily basis पर track करना होता है लेकिन अगर आप इतना जंजट नहीं पालना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आप बस पैसे निवेश करते रहें और आपको एक बड़ा fund मिल जाए तो दोस्तो mutual fund में आप आज भी कम पैसे निवेश करके एक बड़ा fund आसानी के साथ बना सकते हैं लेकिन साड़े 4000 से ज़्यादा mutual fund प्लान आपको मिलते हैं निवेश करने के लिए लेकिन अगर आप कम पैसे से एक बड़ा fund बनाना चाहेंगे तो आपके लिए fund के अगर आप दोस्तो अपने लिए कम पैसे निवेश करके उस पर रिस्क ले सकते हैं तो आप small cap fund की तरफ भी रुख कर सकते हैं यहाँ पर भी पिछले कुछ टायम से small cap category के फंडों ने काफी बहतरी निटन दिया है उसमें बड़े बड़े फंड जादा सामिल हैं जिनके ऐसे small cap fund है जो दोस्तो पिछले 8 साल पहले start हुए थे उन्होंने एक जबरदस्त रिटन दिया है हम आपके लिए एक ऐसा ही fund लेकर आए हैं जो bank of India का है दोस्तो यह fund 8 साल पहले start हुआ था दोस्तो उस टाइम पर अगर यहाँ पर किसी ने 1,00,000 रुपे निवेश किया होता तो आज उसके पास 8,00,000 से जादा का fund होता या फिर सिर्फ 5,000 रुपे महिना लगतार 8 साल से वो निवेश कर रहा होता तो आज उसके पास लगबग 14,00,000 रुपे का fund होता जबकि अगर आप bank FD में 1,00,000 रुपे निवेश करते तो उसकी value आज की rate में सिर्फ 1,66,000 के होत कि कैसे यहाँ पर आप कम टाइम में भी एक बड़ा fund बना सकते हैं तो वीडियो काफी knowledge पर होने वाली है बिना escape की वीडियो को लास तक जरूर देखें और चैनल को subscribe जरूर कर ले दोस्तो जिस plan की हम बात करे हैं वो है bank of video का small cap fund यहाँ पर अगर हम आप तक के return की बात करें तो fund ने चांदार लगातार 8 साल से 32.10% का return दिया है और दोस्तो यह compound return है यानि जिन लोगों ने सिर्फ 5,000 रुपे महिना इस fund में निवेश किया तो दोस्तो 8 साल में उनके पास 14,000,000 रुपे का बड़ा fund है लेकिन अगर आप यहाँ से भी इस fund में निवेश करते हैं और आपको इस से 4-5% return कम भी मिलता है तब भी अगर आपके एक करूर रुपे fund बनाने का target है तो उसे आप आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं क्योंकि इस mutual fund plan का जो पैसा है वो सारा का सारा small cap category के जो stock हैं उन में निवेश किया गया है और कुछ पैसा mid cap और large cap category के stock भी इसके portfolio में शामल हैं ये भी हम यहाँ पर check करने बाले हैं लेकिन सबसे पहले अगर हम इस fund के सिर्फ पिछले 5 साल के return की बात करें तो fund ने 33.60% का return, last 3 year में 31.53% का return, last 1 year में 52.58% का return, जबकि last 6 month में fund का return, शांदार 21.57% से जाता है लेकिन दोस्तों इस fund में आपको सिर्फ 25% का return मिलता है और आपका target है एक करोड फंड बनाने का और आप कम से कम पैसे निवेश करना चाहते हैं, तो यहाँ पर कैसे और कितने पैसे निवेश कर गई, एक करोड का fund आप बना सकते हैं, लंब सम या फिर SIP के तुरू, पहले हम यह चेक करते हैं, उसके बाद आगे इस fund का review करते ह हैं, दोस्तों कर आपको यहाँ पर return मिल जाता है, सिर्फ 25% का, जैसा कि fund ने अप तक return दिया है 32%, उससे 7% कम, यहाँ पर आपके पास जादा पैसे नहीं है, निवेश करने के लिए, और आप यहाँ पर 2000 रुपे मत्ती निवेश करते हैं, अगर आप यहाँ पर 6 साल या फि पूरा कर सकते हैं, 19 साल के अंदर, यानि 2000 रुपे महिना, अगर आप आज निवेश स्टार्ट करते हैं, तो आप से 19 साल के बाद, आप सिर्फ 4,56,000 रुपे का निवेश करके, एक करोण 6,00,000 रुपे का बड़ा fund बना सकते हैं, या फिर कुछ टाइम और इस पैसे को आप निवेश कर देते हैं, तो 24 साल में 5,56,000 रुपे का fund बना सकते हैं, और दोस्तो 30 साल तक अगर आप इस SIP को continue रखते हैं, तो 7,20,000 रुपे तक fund भी बना सकते हैं, या फिर आपके पास जादा पैसे नहीं हैं, और आप लमसम पैसे निवेश करने का प्लान बना रहे हैं, 25 30% रिटन अगर आपको मिल जाता है, और यहाँ पर आप सिर्फ 62,000 रुपे निवेश कर देते हैं, तो दोस्तो अगर आपका 1 करोड रुपे fund बनाने का target है, तो इसे भी इस fund से आप पूरा कर सकते हैं, लगपक 23 साल के अंदर, या आज अगर आप 62,000 रुपे इस fund के अदर निवेश करके भूल जाते हैं, तो इससे भी आप 1 करोड 5 रुपे का fund बना सकते हैं, या फिर अगर आप 30 साल तक इस 62,000 रुपे को निवेश करते हैं, तो यहाँ पर इस 62,000 से 30 साल के अंदर 5 करोड रुपे तक fund बना सकते हैं, या फिर दोस्तो अगर आपका target है, जल्दी एक करोड रुपे fund बनाने का आप 2,000,000 रुपे निवेश करते हैं, लंब सम, 25 परसंट का return अगर आपको मिल जाता है, और एक करोड फंड बनाना आप चाहते हैं, तो दो लाक निवेश करके आप 1 करोड 11,000 रुपे का fund 18 साल के अंदर भी बना सकते हैं, लेकिन दोस्तो ऐस नहीं हैं कि ये fund हमेशा से एक अच्छा return देता रहा, यहां पर कई बार fund के अंदर correction भी आया है, पहला correction 2020 के अंदर आया था, लोक्टाउन के टाइम जब stock market crash हुआ था, तो यहां पर 78% का एक बड़ा correction था, उसके बाद यहां पर stock ने अपना high level टच किया, और उसके बाद 2022 म से compound return काफी बहतर दिया है, यानि कि short term में इस fund के अंदर correction जरूर आये हैं, लेकिन long time में fund ने compound return काफी बहतर दिया है, जबकि दोस्तों इस fund के current NAV net asset value का price 42 रूपीज 21 पैसे है, NAV का जो भी price होता है, और जो भी आप पैसा निवेश करते हैं, चाहे से SIP के थूर निवेश क की जाती है, fund की rating 5 है, 910 करूर रूपे इस fund का U.M. है, यहाँ पर SIP कम से कम आप 1000 से start कर सकते हैं, और लम सम्में 5000 रूपे से आप निवेश कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों mutual funds में सबसे important होता है holding, यहाँ पर यह हमें पता होना चाहिए कि हमारे पैसे किन stock को में निवेश किया जाएंगे, यहाँ पर कुल मिलाकर stock है, 70 जिन में पैसे को नवीच किया गया है, और टॉप होल्टिंग में B.S.E. इंडिया, रेडी को खेतान, K.S.P. लिमेटेड, केनिस टेक्नोलोची, PCBR लिमेटेड, लेमन ट्री होटल, रेट इगें ट्रेवल, यहनि कि कुल मिलाकर द यानि कि सारे ही सेक्टरों में पैसे को डिवर्थिफाई किया गया है, यही वज़ाय कि लगातार फंड ने रेटन भी कमाल का दिया है, दोस्तों गरम फंड के खर्चे, expense ratio की भी बात कर लें, यह भी कम है, 0.76% का, यानि कि expense ratio जो भी होता है, और जो भी आप पैसा होता है, तब और रिटन पर 15 वर्थन का tax आपको देना होता है, अगर आप एक साल से पहले पैसे निकालते हैं, तब, अगर हम fund management team की बात करते हैं, तो इस fund को manage करें धुरुब भाट या 2022 से, दोस्तों bank of India, mutual fund house की हम बात करते हैं, तो इस AMC के पास लगबग 6,349 करोड रु निवेश करते हैं, तो उससे भी एक बड़ा fund बना सकते हैं, या फिर SIP के तरूँ आप थोड़े थोड़े पैसे निवेश करते रहने से भी अपने किसी भी target को पूरा कर सकते हैं, शौर्ट टर्म में यहाँ पर correction ज़रूर आते हैं, देखिएन अगर आपका नजरिया होता है, थोड़े से लंबे टाइम निवेश करने का, यानि कि 10 से लेकर 12 साल, तो यहाँ पर आप एक बड़ा fund बना सकते हैं, mutual fund scheme related, अगर आपका कोई question होता है, तो आप हमें जरूर बताइए, ये वीडियो education purpose के लिए है, और हमारे इस चैनल को subscribe जरूर करें, और वीडियो को अ अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, धन्यवाद,